लास्ट क्लास में हमने प्रबंध की प्रकृति के बारे में डिस्कस किया था कि प्रबंध कला है, विज्ञान है या पेशा है। तो उनमें से हमने कला और विज्ञान के बारे में डिस्कस किया था कि प्रबंध में कला के सारे गुण मौजूद हैं, इसलिए प्रबंध कला है और कला के तीन गुण थे। नंबर वन, सैद्धांतिक ज्ञान का होना। नंबर टू, व्यक्तिगत योग्यता अनुसार उपयोग। और नंबर थ्री, व्यवहार एवं रचनात्मकता पर आधारित। ये तीनों गुण प्रबंध में भी पाए जाते हैं, जो कि कला के गुण हैं। तो इसलिए प्रबंध एक कला है, हमने ये निष्कर्ष निकाला था। फिर सेकंड पॉइंट हमने पढ़ा था कि क्या प्रबंध एक विज्ञान है या नहीं है तो हमने विज्ञान के गुणों को देखा था। विज्ञान में क्रमबद्ध ज्ञान समूह होता है, हमने कहा था प्रबंध का भी क्रमबद्ध ज्ञान समूह होता है। विज्ञान के जो सिद्धांत होते हैं वो परीक्षण और अवलोकन पर आधारित होते हैं। हमने कहा था प्रबंध के सिद्धांत भी परीक्षण और अवलोकन पर आधारित होते हैं, तो इसलिए प्रबंध विज्ञान है। लेकिन विज्ञान के सिद्धांतों की व्यापक वैधता होती है, they are universally acceptable and the results that come out are the same. लेकिन प्रबंध के सिद्धांतों की व्यापक वैधता नहीं होती है, इसलिए हम ये कह सकते हैं कि प्रबंध विज्ञान तो है लेकिन ये पूर्ण विज्ञान नहीं है, क्योंकि इसके परिणाम विज्ञान के सिद्धांतों की तरह हर समय एक जैसे नहीं होते। ये तो हमारा रिवीजन था। आज हम डिस्कस करेंगे कि क्या प्रबंध एक पेशा है या नहीं है। तो पेशा होने के लिए प्रबंध में क्या-क्या गुण होने चाहिए, हम वो डिस्कस करेंगे। सबसे पहले पेशे की परिभाषा नोट करेंगे। पेशा एक ऐसी आर्थिक क्रिया है, आर्थिक क्रिया आपको याद होगा हमने इलेवेंथ में पढ़ा था अलग अलग तरह की आर्थिक क्रियाएं। तीन तरह की आर्थिक क्रियाएं होती हैं। नंबर वन व्यवसाय, नंबर टू पेशा, नंबर थ्री रोजगार। तो पेशा एक ऐसी आर्थिक क्रिया है, देखिए हमने याद किया, याद कीजिए हमने कहा था आर्थिक क्रिया मतलब ऐसी क्रिया जिसका उद्देश्य धन अर्जित करना होता है। तो पेशा एक ऐसी आर्थिक क्रिया है जिसमें विशिष्ट ज्ञान प्राप्त करके व्यक्ति एक निश्चित फीस के बदले अपनी सेवाएँ प्रदान करता है ना। व्हाट इज इंपॉर्टेंट हियर, आर्थिक क्रिया होनी चाहिए, विशिष्ट ज्ञान की आवश्यकता होती है और बदले में हम सेवाएँ देते हैं और सेवाओं के बदले में एक निश्चित फीस प्राप्त करते हैं। पेशे के अंतर्गत कौन-कौन लोग आते हैं, जैसे डॉक्टर्स, लॉयर्स, मुख्यतः ये या और भी लोग हो सकते हैं। ये हमने बड़े-बड़े मेन एग्जाम्पल्स हमने नोट किए थे। तो हम ये जानना चाहते हैं कि आज के समय में क्या प्रबंध भी एक पेशा है या नहीं। ना प्रबंध पेशे की भी, प्रबंध में पेशे की भी कुछ विशेषताएँ होती हैं। क्या-क्या होती हैं? जैसे पेशे की पहली विशेषता है भली भांति परिभाषित ज्ञान समूह। हमने पढ़ा था विज्ञान में भी क्रमबद्ध ज्ञान समूह, विज्ञान में क्रमबद्ध ज्ञान समूह होता है।
प्रबंध में भी क्रमबद्ध ज्ञान समूह होता है, पेशे में क्रमबद्ध ज्ञान समूह होता है, यहाँ पर प्रबंध में भी क्रमबद्ध ज्ञान समूह होता है। यानी कि ज्ञान समूह का मतलब कि कुछ ऐसी थ्योरीज हैं। अब जैसे मैनेजमेंट प्रबंध हम पढ़ रहे हैं ना, हम ट्वेल्थ में प्रबंध पढ़ रहे हैं, हमारे पास फ़र्स्ट चैप्टर हम पढ़ रहे हैं, प्रबंध का क्या अर्थ होता है, क्या विशेषताएँ हैं, इसके कितने स्तर हैं, तो ये सारी चीज़ें हम पढ़ रहे हैं। इसका मतलब हमारे पास कुछ ना कुछ तो ज्ञान समूह मौजूद है। तो प्रबंध की भी अपने भली भांति परिभाषित ज्ञान समूह होता है, जिसे हम अध्ययन करके शिक्षा से अर्जित कर सकते हैं, इकट्ठा कर सकते हैं, प्राप्त कर सकते हैं। सेकंड, अवरोधित प्रवेश। तो यानी कि पहली विशेषता तो प्रबंध में मौजूद है पेशे की। पेशे की दूसरी विशेषता होती है अवरोधित प्रवेश। आपको क्या लगता है, क्या डॉक्टर का बेटा डॉक्टर बन सकता है? नहीं बन सकता। कब तक नहीं बन सकता? जब तक कि उसने स्वयं भी एमबीबीएस की डिग्री हासिल ना करी हो। इसी तरीके से, लेकिन पेशे, इसका मतलब होता है अवरोधित प्रवेश। इसका मतलब है अवरोधित प्रवेश। देखिए, पेशे में अवरोधित प्रवेश होता है। जैसे डॉक्टर बनने के लिए हमें एमबीबीएस की डिग्री हासिल करना ज़रूरी है, लेकिन एक प्रबंधक बनने के लिए, एक मैनेजर बनने के लिए अभी तक ऐसा कोई कानून नहीं आया है जिसके अंतर्गत यह निर्धारित किया गया हो कि यदि व्यक्ति ने एमबीए की डिग्री हासिल नहीं की है तो वह मैनेजर नहीं बन सकता है। हाँ, ये बात ज़रूर है कि अभी फ़िलहाल जिस व्यक्ति के पास में एमबीए की डिग्री होती है तो उसको प्राथमिकता दी जाती है। अगर दो व्यक्ति इंटरव्यू के लिए बैठे हैं, एक के पास एमबीए की डिग्री है और एक के पास एमबीए की डिग्री नहीं है, मिस्टर ए और मिस्टर बी, ए के पास एमबीए की डिग्री है और बी के पास एमबीए की डिग्री नहीं है, तो डेफिनेटली ज़्यादा नौकरी मिलने की संभावनाएँ किसको हैं? जिसके पास एमबीए की डिग्री है। तो कानूनी तौर पर तो अभी तक कोई अवरोधित प्रवेश नहीं है, पर हाँ धीरे धीरे प्रबंध पेशे की ओर अग्रसर है। तो हम इस पर कांटा लगाते हैं फिलहाल के लिए कि अभी प्रबंध में अवरोधित प्रवेश नहीं है। क्यों? क्योंकि कोई भी प्रबंधक बन सकता है, कोई भी व्यक्ति, और ऐसा कोई कानून नहीं आया है जिसके तहत प्रबंध में प्रवेश को रोका जा सके। नेक्स्ट है पेशागत परिषद। पेशागत परिषद हर स्ट्रीम की अपनी एक काउंसिल होती है, ग्रुप होता है। जैसे डॉक्टर्स के लिए इंडियन मेडिकल एसोसिएशन है, आईएमए, डॉक्टर्स इसके सदस्य बनते हैं। लॉयर्स के लिए बार काउंसिल है, आईएलए है, इसके सदस्य बनते हैं। मैनेजमेंट के लिए, प्रबंध के लिए ऑल इंडिया मैनेजमेंट एसोसिएशन है, एआईएमए, इसके सदस्य बन सकते हैं यदि हम चाहें तो, लेकिन अभी इसका सदस्य बनना प्रबंधकों के लिए अनिवार्य नहीं है, इसलिए ये वाला पॉइंट भी अभी प्रबंध पर लागू नहीं होता है। कुछ हद तक लागू होता है और कुछ हद तक लागू नहीं होता है। कब तक लागू नहीं होता है? जब तक कि कानूनी तौर पर ऐसी चीज़ें कंपलसरी ना हो जाएं।
फिर नेक्स्ट है हमारा नैतिक आचार संहिता। देखिए, जैसे डॉक्टर्स बनते हैं तो डॉक्टर को एक शपथ दिलाई जाती है कि वो अपने जो उसके पेशेंट्स होंगे उनका पूरा ध्यान रखेगा, कोई गलती नहीं करेगा। ऐसे ही लॉ में भी लॉयर्स को शपथ दिलाई जाती है, ओथ दिलाई जाती है। प्रबंध की भी अपनी आचार संहिता तो है, और आपको पता होगा यदि डॉक्टर्स कुछ गलत काम करते हुए पाए जाते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल किसी डॉक्टर ने अगर किसी की किडनी निकाल के बेच दी तो डॉक्टर से उसकी डिग्री छीनी जा सकती है। ऐसे चार्टर्ड अकाउंटेंट्स होते हैं, ये भी पेशे में आता है। यदि चार्टर्ड अकाउंटेंट्स अपने काम को तल्लीनता से नहीं करते हैं और अगर फ्रॉड करते हैं तो ऐसे उनसे उनकी सीए की डिग्री छीनी जा सकती है। लेकिन प्रबंध में अभी तक ऐसा कोई कानून नहीं बना है। ऑल्दो प्रबंधकों को अपना काम मन लगाकर करना चाहिए, लेकिन फिर भी ऐसी कोई आचार संहिता नहीं बनी है जिसका उल्लंघन करने पर वो कहीं भी जाके कभी मैनेजर ना बन पाए। तो नैतिक नैतिक आचार संहिता है तो, लेकिन अभी तक उसके लिए कोई कानून नहीं मिला है। तो वे नियम जो सदस्य के व्यवहारों को दिशा देते हैं उनको नैतिक आचार संहिता कहा जाता है। अब प्रबंध की आचार संहिता तो है, लेकिन उसका पालन उतनी कठोरता से करना अनिवार्य नहीं है। तो अब इस बात का हम क्या निष्कर्ष निकालें कि प्रबंध में पेशे के गुण तो हैं, प्रबंध में ये सारे गुण धीरे-धीरे आ जाएँगे। कैसे आएँगे? जब कोई कानून पास हो जाए किसी दिन और ये निर्धारित हो जाए कि हाँ यह अवरोधित प्रवेश है, केवल वही व्यक्ति प्रबंधक बन सकता है जिसके पास एमबीए की डिग्री है, एआईएमए का सदस्य बनना अनिवार्य हो जाए और आचार संहिता का पालन करना अनिवार्य हो जाए। जब ये तीनों चीज़ें अनिवार्यता में बदल जाएँगी उस दिन प्रबंध पूर्ण रूप से एक पेशा बन जाएगा और आज के समय में ये पेशा बनने की ओर अग्रसर भी है। आइए कंक्लूजन में देखते हैं। एक लास्ट पॉइंट हमारा इसमें रह गया, प्रबंध में भी सेवा का उद्देश्य होता है, पेशे में भी सेवा का उद्देश्य होता है। तो अगर इस दृष्टिकोण से देखा जाए तो प्रबंध एक पेशा है। कंक्लूजन क्या कहता है? प्रबंध में पेशे के गुण पाए जाते हैं और यह पूर्ण पेशा बनने की राह पर अग्रसर है। जैसे ही जिस दिन कोई कानून आ जाएगा उस दिन प्रबंध पूर्ण रूप से एक पेशा बन जाएगा। ये आपको और हमको सबको समझनी पड़ेगी बात। अब कंक्लूजन, प्रबंध में विज्ञान के कुछ कुछ गुण मौजूद हैं, प्रबंध में कला के सारे गुण मौजूद हैं और पेशा बनने की राह पर ये अग्रसर है। तीनों में से किसी एक पर भी क्वेश्चन आ सकता है कि प्रबंध में विज्ञान के गुण पाए जाते हैं तो वो तीन विशेषताएं आप यहाँ पर बताइए, ऐसे कला की तीन विशेषताएं बताइए और पेशे की वो छह विशेषताएं आप यहाँ पर बताइए।